Hello my dear student, welcome to Anoop study zone. बच्चों, हमने क्या किया था, जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने प्लांट cell के बारे में जाना था। अभी हम cell के बारे में पढ़ रहे थे कि cell क्या होता है, कितने टाइप से होते हैं, ठीक है। तो मैंने देखा उसमें कि प्रोकैरियोटिक क्या होता है, यूकैरियोटिक क्या होता है। तो यूकैरियोटिक में हमने दो cell का नाम बताया था, एक तो है प्लांट cell, एक क्या था animals cell. तो अभी हम जो डिस्कशन कर रहे थे, तो अभी हम प्लांट cell के बारे में डिस्कशन कर रहे थे, अभी हमारी animals cell बाकी है। तो आज भी हम क्या करेंगे कि cell के बारे में ही डिस्कशन करेंगे। डिस्कशन करने से पहले हम एक चीज़ को जान लेते हैं। एक स्टूडेंट का क्वेरी था कि हमने बताया था कि जो रॉबर्ट हुक थे, ठीक है, ये रॉबर्ट जो हुक थे, इन्होंने क्या किया था कि कोशिका की खोज की थी। तो हमने ये बताया था कि इन्होंने जो कोशिका खोज की थी वो क्या थी, एक डेड cell थी, डेड cell थी, ठीक है। और इन्होंने डेड cell देखी थी और क्या था वो डेड cell, वो क्या था, cell वॉल था, ठीक है। वो क्या था, कोशिका भित्ति जिसको बोलते हैं। तो ये चीज़ था। तो एक स्टूडेंट की क्वेरी थी जिनका नाम है पंकज कुमार। तो पंकज ने ये पूछा था कि मैम ये जो रॉबर्ट हुक ने cell वॉल की खोज की थी, इन्होंने हमने ये बताया था कि इन्होंने कार्क के टुकड़े पे जो लकड़ी थी, ठीक है, उसकी बहुत ही ज़्यादा पतली जैसे परत होती है, उस पर क्या गया था, मधुमक्खियों के छत्ते के जैसा उन्होंने उभार देखा था, जिन्होंने cell का नाम देखा था, ठीक, नाम दिया था। तो हमने ये बताया कि जो रॉबर्ट हुक ने क्या किया था कि डेड cell देखा था ना, उन्होंने जो देखा था वो एक मृत कोशिका थी। तो इनका क्वेरी ये था कि ये जो उन्होंने cell वॉल देखा था वो प्लांट कौन सी थी, तो वो प्लांट थी, पंकज जी आप ध्यान देंगे, ठीक है, वो प्लांट थी ओक, ठीक है, वो प्लांट थी ओक, जिसे हिंदी में बोलते हैं बांज। यही प्लांट था ये। और इसके क्या हुआ कि इसकी जो वाल थी, cell वॉल थी, कोशिका भित्ति थी, इसके कोशिका भित्ति पे उन्होंने क्या किया था कि मधुमक्खियों के छत्ते के जैसा उभार देखा था और उसे cell का नाम दिया था, ठीक है। क्लियर हो गया पंकज? अब हम देखेंगे कि हमने क्या किया था कि cell के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे। और दूसरी चीज़ कि पीयूष, यदि आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आपकी क्वेरी थी डी एन ए से, तो जब हम डी एन ए पढ़ाएंगे तो आप हमारे वीडियो को डेली टू डेली देखा करिए, क्योंकि जब हम डी एन ए पढ़ाएंगे तो आपके जितने सारे क्वेरी होंगे, जितने सारे क्वेश्चंस होंगे, जो भी डाउट्स होंगे, वो सभी के सभी क्लियर हो जाएंगे। लेकिन आपको क्या होगा कि डेली टू डेली हमसे जुड़े रहिए, ठीक है। देखिए हम क्या कर रहे थे कि हम cell के बारे में पढ़ रहे थे, तो हमने cell के बारे में बताया था कि cell जो हमारी क्या थी, आज आप एक बार रिपीट कर लेते हैं, ठीक है। cell क्या थी, टू टाइप्स की थी ना, क्या थी, प्रोकैरियोटिक थी एक क्या था, यूकैरियोटिक था। इस प्रकार से ये चीज़ें हमने बताया था। तो जब हमने यूकैरियोटिक की बात जब की थी, ठीक है, तो इसमें क्या था, एक प्लांट cell था, दूसरा क्या है, animals cell है, ऐसे। तो हम क्या कर रहे थे कि अभी जब जितने प्रीवियस जो लेक्चर थे हमारे, तो हमने प्लांट cell के बारे में उसमें डिस्कशन किया है। क्या हुआ कि जब हम प्लांट cell के बारे में डिस्कशन कर रहे थे तभी हमने ये बताया था कि जो प्लांट cell है और animals cell है, दोनों में बहुत सारी चीज़ें सिमिलैरिटी होती है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें जो है वो क्या है, सिमिलर हैं, एक ही दो हैं जो ऐसे डिफरेंसेस हैं। तो उसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो चीज़ें पहले ये देखेंगे, जब हमने प्रोकैरियोटिक आपको बताया था तो प्रोकैरियोटिक का हमने एग्जाम्पल बताया था, तो कि जितने सारे बैक्टीरिया हैं वो क्या है, प्रोकैरियोटिक है, ठीक है। तो यहाँ तक की चीज़ें ये हो गई। अब हम देखेंगे, आ, क्योंकि आप जो भी वीडियो देख रहे हैं अभी भी पिछले वाली वीडियो को आपने अच्छे से पढ़ा होगा, देखा होगा, तो सारी चीज़ें समझ में आएंगी। यदि आपने स्किप किया होगा तो चीज़ें नहीं समझ में आएंगी, इसलिए हम कहते हैं कि पूरी की पूरी वीडियो को आप देखा करिए, ठीक है। अब हम देखेंगे आज animals cell को कि animals cell होते क्या हैं। चलिए animals cell के बारे में देखेंगे। क्या कहते हैं इसको, जंतु कोशिका। देखिए जंतु कोशिका के लिए हम अभी थोड़ा सा फैक्ट जान लेते हैं कि क्या डिफरेंसेस हो जाते हैं। तो पहले हम जान लेंगे क्या, अभी हम डिफरेंस आपको प्लांट cell में और animals cell में इसी वाले लेक्चर में पूरी डिटेल से बताएंगे, ठीक है। तो पहले हम जानेंगे क्या कि जो हमारे जंतु कोशिका है, देखो इनके जो इस टाइप से मान लीजिए इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ पे बीच में क्या हो जाएगा, न्यूक्लियस हो जाएगा। न्यूक्लियस क्या होगा, डबल मेम्ब्रेन होगा, ठीक, ऐसे।
तो हम जब प्लांट प्लांट cell की बात कर रहे थे तो हमने उसमें बताया था क्या कि पहले क्या थी उसकी जो वाल थी, ठीक है, जो ऊपरी लेयर थी वो क्या थी, cell वाल थी ना, तो ऊपरी लेयर। लेकिन हम जब animals cell की बात कर रहे हैं तो पहले हम देखेंगे, ठीक है, क्या है, साइटोप्लाज्म है ना। ये बीच में हमारा क्या हो गया, न्यूक्लियस हो गया, ठीक, क्या हो गया सेंटर में, न्यूक्लियस, जिसे हमने क्या बोला था, केंद्रक, ठीक। साइटोप्लाज्म, इसको क्या बोला गया था, कोशिका द्रव्य। चलिए, अब जो न्यूक्लियस के अंदर जो प्रेजेंट थे उसको हम क्या बोल रहे थे, न्यूक्लियोप्लाज्म, क्या कह सकते हैं, केंद्रक द्रव्य। ये क्या था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था। इस पे जो प्रेजेंट था गोल गोल वो क्या था, राइबोसोम था, ठीक। ये क्या है, लाइसोसोम है। ये क्या है, टेल। चलिए, सारे जितने सारे ऑर्गेनेल है, ये क्या हो गया, यहाँ पे mitochondria हो गया, गोल्जी बॉडी, ठीक। तो हमने क्या किया था कि जितने सारे cell ऑर्गेनेल थे, हमने जो हमारी प्रीवियस लेक्चर थी हमने उसमें ही सभी के सभी डिस्कशन कर लिए थे कि cell ऑर्गेनेल्स होते क्या है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले ये जानेंगे कि क्या animals cell में वो सारे ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं। तो हमने बताया था कि ठीक है, इसमें क्या होता है, mitochondria, Golgi body and lysosome सभी के सभी प्रेजेंट होते हैं। और इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, इसमें प्रेजेंट होते हैं सेंट्रोसोम, ठीक है, सेंट्रोसोम जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं, tarakkay. अभी हम जान लेते हैं कि क्या क्या प्रेजेंट होते हैं, फिर हम बताएंगे इनका वर्क क्या होता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये जो डायग्राम दिख रही है animals cell की, तो इसमें क्या होता है, इसकी जो बाहरी ये पतली सी परत दिखाई दे रही है, इसको क्या बोलते हैं, cell मेम्ब्रेन, क्या बोलते हैं, cell मेम्ब्रेन बोलते हैं, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो cell मेम्ब्रेन है वो प्लांट cell में भी प्रेजेंट है और animals cell में भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो हमने क्या बताया था आपको, न्यूक्लियस बारे में मैंने बता दिया था, फिर हमने बता दिया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, ठीक है। तो हमने क्या बताया था कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसको हम क्या बोलते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को क्या बोलते हैं, जल्दी से बताइए। तो हमने बोला था आपसे कि जो हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इसको हम क्या बोलते हैं, स्केलेटल ऑफ the cell बोलते हैं, skeletal skeleton of the cell के नाम से जानते हैं। हमने ये चीज़ें आपको बता दी थी, ठीक है। तो प्लांट cell और एनिमल सेल्स में सभी के सभी वही ऑर्गेनेल्स है, बस डिफरेंसेस क्या होती है, कुछ डिफरेंसेस होती है। जैसे क्या यहाँ पे हमने बताया आपको कि सेंट्रोसोम दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे जो छोटी सी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है उसका नाम क्या है, सेंट्रोसोम। तो जो सेंट्रोसोम है, ठीक है, इनका फंक्शन क्या होता है पहले ये जानेंगे। तो ये जो हमारा सेंट्रोसोम है ना, ये क्या करता है, cell डिवीजन का कार्य करता है, कोशिका विभाजन में भाग लेता है, ठीक है। तो सेंट्रोसोम का मुख्य कार्य क्या है, हम बोल देंगे यहाँ पर कि cell डिवीजन करना, ठीक, cell डिवीजन यानी कि कोशिका विभाजन, कोशिका का विभाजन, एक cell से दूसरी cell कैसे बनती है, ठीक है, मियोसिस माइटोसिस की जो प्रक्रिया होती है, यानी कि सेंट्रोसोम उसमें क्या करता है, पार्टिसिपेट करता है। तो जब सेंट्रोसोम पार्टिसिपेट करता है तो क्या होता है कि cell का डिवीजन होता है, कोशिका का विभाजन होता है, यानी कि एक मदर cell से, ठीक है, दो या चार, जो यदि मियोसिस डिवीज़न है तो एक मदर cell से फोर डॉटर cell का निर्माण होता है, और यदि माइटोसिस डिवीज़न है तो एक मदर cell से दो डॉटर cell का फॉर्मेशन होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, आपको बस इतना जानना है, उतना ज़्यादा मियोसिस और माइटोसिस याद करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस ये जानना है कि इसमें क्या होता है, सेंट्रोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक, सेंट्रोसोम प्रेजेंट होता है, और इनका मेन वर्क क्या होता है, cell का डिवीजन करना, यानी cell का विभाजन करना, कोशिका का विभाजन करना। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। आगे बढ़ते हैं, चीज़ें हम ये भी देखेंगे। देखो हम क्या बताए थे आपसे, जब प्लांट cell हम पढ़ा रहे थे तभी हमने आपको बताया था कि क्या हुआ कि आपको इसमें कोई बाहरी लेयर या कोई मोटी लेयर दिखाई दे रही है, नहीं, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि इनमें क्या है कि कोशिका भित्ति जो होती है वो क्या है, अब्सेंट है, ठीक है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। लेकिन क्या होता है, इसमें cell मेम्ब्रेन पाया जाता है, ठीक है, क्या पाया जाता है, cell मेम्ब्रेन पाया जाता है। अब देखो बात करते हैं कि इसमें mitochondria होती है कि नहीं, तो ऑफ कोर्स mitochondria होती है, ये तो हमने बता ही दिया था आपको कि mitochondria का फंक्शन क्या होता है, ठीक। तो mitochondria का फंक्शन क्या होता है, ए टी पी प्रदान करना। ए टी पी के रूप में हमें क्या दे रहा था? ऊर्जा प्रदान करना। तो हम ये कह सकते हैं कि mitochondria को क्या बोल रहे थे? Power house of the cell के नाम से जाना जाता है। mitochondria क्या करती है? हमें एनर्जी देने का कार्य करती है। किसके रूप में हमें एनर्जी प्रोवाइड कराती है? तो ये क्या कराती है? mitochondria जो है, ये क्या है? mitochondria है ना। हम्म तो ये क्या है? mitochondria है। तो mitochondria क्या कर रही थी? ये एनर्जी देने का कार्य कर रही थी ना, एनर्जी दे रही थी। किसके रूप में दे रही थी? तो ए टी पी के रूप में। अब आप एक ये भी जान लीजिए कि ए टी पी क्या है, ए टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो जान लो कि ए टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक, इसे नोट डाउन करके रखेंगे कि हमें mitochondria से क्या हो रहा था? एनर्जी मिल रही थी, ठीक है। mitochondria क्या कर रहा था? एनर्जी देने का कार्य कर रहा था। तो क्या आप कोई भी कार्बोहाइड्रेट जब लेते हैं तो आपको डायरेक्ट एनर्जी मिलती है? नहीं, वो क्या करता है? बहुत सारे केमिकल प्रोसीजर होते हैं, उसके बाद ये क्या करता है? खंडों में टूट जाता है, उसके बाद हमें क्या मिलती है? एनर्जी मिलती है। तो हमें जो एनर्जी मिलती है वो किसके रूप में मिलती है? तो हमें जो एनर्जी मिलती है वो ए टी पी के रूप में मिलती है, इसका ध्यान रखेंगे। और ए टी पी का फुल फॉर्म यदि पूछ दिया जाए, ठीक है, एग्जाम में ऐसे ही आ जाता है कभी कभी, एग्जाम में पूछ दिया जाए कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट क्या है, तो जब आप जानते रहेंगे तभी आप बता पाएंगे कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट क्या होता है। तो हमने अभी बताया कि जो mitochondria से एनर्जी प्रोड्यूस हो रही थी वो ऊर्जा हमें जो मिलती है एनर्जी mitochondria से किसके रूप में मिलती है? तो एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में मिलती है, ए टी पी के रूप में मिलती है। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। अब देखिए हमने आपको एक और स्ट्रक्चर यहाँ पे दिखाया है जिसे हम बोलते हैं गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी, ठीक। तो हमने गोल्जी बॉडी के बारे में भी आपको बहुत ही अच्छा और डिटेल से मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में। तो गोल्जी बॉडी की जब हम बात करते हैं तो हमने ये बताया था कि जो गोल्जी बॉडी है, ठीक है, गोल्जी बॉडी, इसको तो क्या कहते हैं, पहले तीन नामों से जानते हैं, गोल्जी बॉडी या या गोल्जी अपैरेटस, ठीक है, या गोल्जी कॉम्प्लेक्स, ठीक, इतने सारे नाम हैं किसके, गोल्जी बॉडी के। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि सारे के सारे नाम मैंने यहाँ पे बता रखा है। यदि गोल्जी बॉडी करके पूछे तो भी आप जानिए, ठीक है, गोल्जी अपरेटस करके पूछे तो भी आप जानिए कि गोल्जी बॉडी के बारे में ही बात कर रहा है। दूसरे यदि गोल्जी कॉम्प्लेक्स करके पूछता है तो भी आप जानिए। लेकिन हमने आपको एक और फैक्ट्स बताए थे जब प्लांट cell पढ़ा रहे थे, तो ठीक है, हमने क्या बताया था आपको कि जब प्लांट cell पढ़ाते प्लांट में इसको डिक्टियोसोम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो एक और नाम हमें क्या मिल गया, ठीक है, यदि हम देखते हैं in plant, in plant cell, ठीक है। तो इन प्लांट cell की जब हम बात करते हैं तो हमने आपको प्लांट cell में ही बताया था कि इसे क्या करते हैं, डिक्टियोसोम के नाम से जानते हैं। ठीक, क्या है ये? डिक्टियोसोम। अब पहले देख लो एक बार, ठीक है। हमने क्या बताया कि जो गोल्जी बॉडी है, तो गोल्जी बॉडी के तीन नाम तो यही हो गए आपके कि Golgi body, Golgi apparatus, Golgi complex. यदि हम बात करते हैं कि गोल्जी बॉडी को हम प्लांट cell में क्या कहते हैं, तो हमने आपको प्रीवियस वीडियो में ही बता दिया था, यदि आपने लेक्चर को ध्यान से सुना है तो तो हमने प्रीवियस वीडियो में ही बता दिया था कि जो हमारी गोल्जी बॉडी है प्लांट cell में इसको डिक्टियोसोम के नाम से जाना जाता है। एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आ चुके हैं पहले से ही, तो this is a very important topics, ठीक है, नोट डाउन करके रखेंगे। जो भी सारी चीज़ें हम बता रहे हैं ये सब के सब एग्जाम्स में पूछे गए हैं। अभी इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए हमारे साथ में। हम क्या करेंगे कि कुछ क्वेश्चन भी कराएंगे जो कि एग्जाम्स में प्रीवियस जो आपके एग्जाम्स हुए हैं उनमें आ चुके हैं ये सभी के सभी क्वेश्चन, ठीक। तो हम पहले अपने टॉपिक पे आते हैं। हमने क्या बताया आपको कि गोल्जी बॉडी के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो गोल्जी बॉडी को हम एक और नाम से जानते हैं। जान लीजिए कि गोल्जी बॉडी के कितने नाम हैं, कंफ्यूज बिल्कुल होना ही नहीं है, सारे डाउट्स तो हम क्लियर ही करा दे रहे हैं। तो गोल्जी बॉडी को क्या बोलते हैं? ट्रांसपोर्ट ऑफ the cell. क्या बोलते हैं? Transport of the cell. हम क्या कह सकते हैं कि जो कोशिका है हमारी, कोशिका में गोल्जी बॉडी का वर्क क्या होता है? ये क्या करते हैं, सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र करता है, ठीक है। ये क्या करता है, सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑफ the cell. एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, ले जाने का कार्य करता है, ठीक। तो ये चीज़ें हमारी हो गई गोल्जी बॉडी के बारे में। अब हमने आपको बात किया था कि न्यूक्लियस, केंद्रक के बारे में बहुत अच्छे से हमने प्रीवियस वीडियो में बातें की थी। तो केंद्रक को हमने बताया था कि इसको क्या बोलते हैं, कंट्रोल ऑफ the cell बोलते हैं। तो ये चीज़ें तो आपके क्लियर ही होंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ें हमने ये भी बताया था कि ये जो ई आर लिखा हुआ है, देखिए ई आर है, यहाँ से भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है, बस ऐसे ही क्वेश्चन बोल देगा कि ई आर, ई आर इसका पूरा नाम क्या है, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन पूछ जाता है कि इसका पूरा नाम क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
रेटिकुलम, ठीक है। क्या नाम है इसका? Endoplasmic reticulum. तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। अब हमने ये भी बताया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को किस नाम से जाना जाता है, तो हमने तो अभी जस्ट बताया भी इधर कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को स्केलेटल ऑफ the cell के नाम से जाना जाता है। जो स्केलेटन है, ठीक है, यानी कि कोशिका के कंकाल के नाम से जाना जाता है। किसे जाना जाता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को, ठीक है, कोशिका का कंकाल, ठीक, कोशिका के कंकाल से किसे जाना जाता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को। दूसरी चीज ये है कि हमने क्या बताया था कि जो इसके अंदर देखिए प्लांट cell जब हमने पढ़ा था तो भी हमने आपको बहुत ही क्लियरली समझा दिया था कि प्लांट cell के अंदर क्या होता है, प्रोटीनियस पदार्थ पाया जाता है जो चिपचिपा होता है, ठीक है, उसमें बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, प्लाज्मा होता है जिसे हम बोलते हैं। तो क्या होता है कि ये क्या प्लाज्मा तो हमारा क्या है, प्रोटीन्स तो पाए जाते हैं उसमें, ठीक है, वाटर पाया जाता है, प्रोटीन्स पाया जाता है, चिपचिपा पदार्थ होता है, ठीक है। यदि आप उसको इस तरह से चिपकाइए फिर ऐसे करिए तो वो क्या होगा, इलास्टिक शो करता है ना, वो खिंचाव उत्पन्न करता है, फिर आप उसे छोड़ देंगे तो वो अपने ही रूप में फिर से जैसे था उसी बेस में आ जाएगा। तो ये हमने क्या बताया था कि ये जो animals cell की हम बात कर रहे हैं तो animals cell में जो ये पूरे लिक्विड दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ये डायग्राम में आपको क्या दिखाई दे रहे हैं, लिक्विड दिखाई दे रहे हैं। तो ये क्या करता है कि इसे हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव। हम पूरे कोशिका की जब बात कर रहे हैं तो कोशिका जब हमने आपको प्रोटोप्लाज्म पढ़ाया था, कुछ याद आ रहा है कि हमने प्रोटोप्लाज्म आपको पढ़ाया था, तो जब हमने प्रोटोप्लाज्म पढ़ाया था तभी हमने बताया था कि ये जो हमारा प्रोटोप्लाज्म है, प्रोटोप्लाज्म है तो ये दो प्रकार के थे। कौन कौन से थे बताइए जल्दी से। देखिए हमने बताया था कि प्रोटोप्लाज्म क्या था, पहला तो था हमारा न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, दूसरा क्या था हमारा साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। तो जो हमारा न्यूक्लियोप्लाज्म है उसको हम क्या कह रहे थे, केंद्रक द्रव्य का नाम दे रहे थे। क्या है इसे, इसे हम बोलते हैं क्या हिंदी में, केंद्रक द्रव्य, ठीक। हमने न्यूक्लियोप्लाज्म को क्या नाम दिया, केंद्रक द्रव्य। यदि हम साइटोप्लाज्म की बात करते हैं तो साइटोप्लाज्म को हमने क्या नाम दिया था, कोशिका द्रव्य। तो जब कोशिका यानी कि पूरे cell में जो चिपचिपा पदार्थ पाया गया उसे हम बोलते हैं क्या, साइटोप्लाज्म, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ये भी बताया कि आपको बीच में जो ये न्यूक्लियस दिखाई दे रहे हैं तो न्यूक्लियस में भी चिपचिपा पदार्थ पाया जाता है, ठीक है, ये दिख रहा है ना, न्यूक्लियस में भी क्या है, एक चिपचिपा पदार्थ पाया गया, तो उसे हमने क्या नाम दिया, केंद्रक द्रव्य, न्यूक्लियोप्लाज्म। अब हम ये कह सकते हैं कि जो यदि आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रोटोप्लाज्म कितने प्रकार के हैं, ठीक है, तो प्रोटोप्लाज्म क्या है, दो प्रकार के हैं। कौन कौन से, एक तो है न्यूक्लियोप्लाज्म, दूसरा क्या है, साइटोप्लाज्म। यदि पूरे cell की एक कोशिका की बात करते हैं तो पूरे cell में जो चिपचिपा जिलेटिनस पदार्थ पाया गया उसे हम क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव्य। ठीक, यदि हम बात करें न्यूक्लियस की जो हमारे सेंटर में प्रेजेंट है, तो उसमें जो पदार्थ पाया गया उसको हम क्या बोलते हैं, केंद्रक द्रव्य। ठीक, तो कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य में आपको डिफरेंसेस पता हो गया होगा कि हम किसे कहते हैं। ठीक, तो हमने ये भी देख लिया। ठीक, हमने क्या देखा कि सेल मेम्ब्रेन, यहाँ पे जो पतली सी झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर पाई गई उसे हम क्या बोलते हैं, सेल मेम्ब्रेन, कोशिका का आवरण। ठीक है, ये किस में पाया गया है, animals cell में भी है और प्लांट cell में है। अब हम जब डिफरेंसेस देखेंगे कि प्लांट cell और animals cell में क्या डिफरेंस है, तो ये अभी आपके डाउट सभी के सभी क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अब हम क्या करेंगे कि डिफरेंस जानेंगे प्लांट cell और animals cell में, क्योंकि आप यदि डिफरेंस जानते हैं तो चीज़ों को कोरिलेट कर पाएंगे कि कौन सा प्लांट cell में पाया जाता है, कौन सा animals cell में पाया जाता है। ठीक है, तो ये जो आपके जो क्वेश्चन होंगे, जितने सारे क्वेरी होंगे, उनको जल्दी से जल्दी सॉल्व करने में मदद करेगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले प्लांट cell, ठीक है, हम क्या करेंगे, difference between plant and animal cell, ठीक है, इसमें जानेंगे। तो आप ऐसे एक लाइन बना लेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे क्या, प्लांट cell, ठीक, जिसे क्या बोलते हैं, पादप कोशिका। दूसरे साइड क्या लिखेंगे, animals cell, जिसे बोलते हैं जंतु कोशिका। चलिए अब हम क्या करेंगे कि जब हम डिफरेंस के बारे में बात कर रहे हैं, डिफरेंस के बारे में बात कर रहे हैं कि प्लांट cell में और animals cell में क्या डिफरेंस है, तो सबसे पहली चीज़ें क्या करेंगे, हम cell वॉल को उठाएंगे। ठीक है, तो हम देखेंगे cell वॉल, cell वॉल, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, कोशिका भित्ति।
ठीक, कोशिका भित्ति। देखिए हमने डायग्राम में बहुत अच्छी तरह से आपको समझा दिया था कि कोशिका भित्ति किसे कहते हैं ना। तो आप बताइए कि यदि हम प्लांट cell की बात कर रहे हैं तो प्लांट cell में कोशिका भित्ति पाई जाती है? ऑफ कोर्स पाई जाती है। हमने क्या बताया था कि क्या हुआ कि इसमें cell wall cell wall present होते हैं, प्रेजेंट होते हैं ना, cell वॉल प्रेजेंट, ठीक है। तो ये जो cell वॉल है, हम यदि प्लांट cell की बातें कर रहे हैं तो जब प्लांट cell की जो कोशिका भित्ति है वो किस चीज़ की बनी होती है, ऐसे पूछता है। तो ये जो cell वॉल प्रेजेंट है, ठीक है, वो क्या होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी बनी है? सेल्यूलोज की, ठीक है। यानी कि प्लांट cell में कोशिका भित्ति पाई जाती है। क्या हुआ कि यहाँ पे ऐसे लिख लेंगे कि पादप कोशिका में कोशिका भित्ति कोशिका भित्ति पाई जाती है। यदि पूछते हैं कि जो प्लांट cell में कोशिका भित्ति पाई गई है वो किस टाइप से बनी हुई है, ठीक है, किस चीज़ से बनी हुई है, तो ये जो कोशिका भित्ति पाई गई है ये क्या है? सेल्यूलोज की बनी है। तो ये सेल्यूलोज क्या है? सेल्यूलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। और क्या करती है कि ये जो cell वॉल है, ठीक है, ये जो कोशिका भित्ति है प्लांट cell में पाई गई है तो सेल्यूलोज की बनी हुई है, ठीक। अब ये जो कार्बोहाइड्रेट की बनी हुई है, ठीक, और सेल्यूलोज की बनी है, तो ये क्या है? बहुत ही ज़्यादा दृढ़ होता है। क्या है? बहुत ही ज़्यादा दृढ़ होता है, ठीक है, यानी कि इसे काटने पे ये कटता नहीं है। अब क्वेश्चन एक और बनता है कि क्या ये सेल्यूलोज का पाचन जो animals cell है ह्यूमन बीइंग में हो सकता है? animals cell का ह्यूमन बीइंग की बात हम कर रहे हैं, तो आप किसी और में नहीं जाइएगा कि animals cell बात कर लें तो किसी दूसरे एनिमल को ले लो, हम क्या कर रहे हैं? ह्यूमन की बात कर रहे हैं। तो यदि हम कहते हैं कि जो कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, ये क्या है? सेल्यूलोज क्या है? एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, तो ये क्या है? बहुत ही दृढ़ होती है। दृढ़ समझ रहे हो ना कि क्या होता है, यानी बहुत ही ज़्यादा कठोर होती है, ठीक है। इनमें क्या होता है? लचीलापन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि इनमें क्या होता है ना, वाटर नहीं पाया जाता। क्या नहीं पाया जाता? वाटर, वाटर नहीं पाया जाता। हम कह सकते हैं वाटर क्या है? अब्सेंट है, तो जब वाटर एब्सेंट है, इसकी जो सेल्यूलोज की जो लेयर बनी है, कोशिका भित्ति बनी है, वो बहुत ही ज़्यादा कठोर होती है। और दूसरी चीज़ हमने अभी ये जस्ट बात की कि यदि हम क्या करते हैं कि animals cell के ह्यूमन बीइंग में एग्जांपल रखते हैं ह्यूमन की, तो ये जो cell वॉल है, ठीक है, cell वॉल है, यदि ह्यूमन की हम बात कर रहे हैं तो क्या होगा कि cell वॉल का, ठीक है, cell वॉल ये जो सेल्यूलोज की बनी है, सेल्यूलोज, ठीक, cell वॉल क्या है, सेल्यूलोज की बनी है, तो इनका डाइजेशन, इनका डाइजेशन क्या होगा, animals cell में, ह्यूमन बींग्स में, ह्यूमन में नहीं होगा। ठीक है, क्या होगा, ह्यूमन में इनका डाइजेशन नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये जो सेल्यूलोज है वो क्या है, बहुत ही ज़्यादा कठोर है और इनको पचाने के लिए, इनको डाइजेस्ट करने के लिए animals cell के ह्यूमन में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है, जो कि हमारी बॉडी एफर्ट नहीं करती, यानी कि animals cell में ह्यूमन में ये नहीं पाए जाते, ये एंजाइम नहीं पाए जाते जो कि cell वॉल के सेलुलोज को पचा सके, ठीक है, डाइजेस्ट कर सके। हम कह सकते हैं कि जो सेल्यूलोज है, ठीक है, इनका डाइजेशन ह्यूमन में नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि एंजाइम इनके प्रति क्या हुआ, इनको डिग्रेड करने वाले एंजाइम प्रेजेंट नहीं होते हैं, इसलिए क्या होगा कि ह्यूमन में cell वॉल का जो cell वॉल है सेल्यूलोज की बनी है, उनका डाइजेशन नहीं होगा। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर, ठीक। अब हम आते हैं animals cell में कि cell वॉल की जब हम बात करते हैं प्लांट cell में, तो क्या animals cell में भी ये प्रेजेंट है? तो क्या हुआ कि animals cell में हमने आपको कल के वीडियो में ही बता दिया था कि animals cell में क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं, अब्सेंट होते हैं क्या, ठीक है, क्या अब्सेंट होते हैं, cell वॉल, ठीक है, कोशिका भित्ति क्या हुई, अब्सेंट होते हैं। लेकिन हम बात करते हैं सेल मेम्ब्रेन की, सेल मेम्ब्रेन, ठीक, तो सेल मेम्ब्रेन जो है ये दोनों में पाया जाता है, यानी हम कह सकते हैं क्या कि सेल मेम्ब्रेन प्लांट cell में भी पाया जाता है, महीन सी पतली झिल्ली होती है, ठीक है, और ये क्या हुआ कि animals cell में भी प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट इन animals cell, ठीक है, प्रेजेंट इन animals cell. अब देखिए कि हम क्या करें कि हमने आपको अभी cell वॉल की जब बातें कर रहे थे, ठीक है, तो cell वॉल में हमने जस्ट आपको बात की कि इनकी जो कोशिका भित्ति होती है वो किस चीज़ की बनी होती है, तो किस चीज़ की बनी हमने बताया कि सेल्यूलोज की बनी होती है, ठीक है। ये सेल्यूलोज क्या है, तो सेल्यूलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, तो कार्बोहाइड्रेट जो है ये सेल्यूलोज, तो हम ह्यूमन की जस्ट बात किए तो ह्यूमन में हमने अभी जस्ट आपको बताया कि ये क्या करेगा ह्यूमन में इनके प्रति डाइजेशन के प्रति एंजाइम प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो ये क्या करते हैं, इसको डाइजेस्ट नहीं कर सकते। अब हमने जब animals cell की बात की तो animals cell में हमने बताया कि क्या होते हैं, cell वॉल इसमें अब्सेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन हम जब बात कर रहे हैं सेल मेम्ब्रेन की, ठीक है, प्रेजेंट इन animals cell, क्या प्रेजेंट होता है भाई, क्या प्रेजेंट होता है, सेल मेम्ब्रेन, ठीक। क्या हुआ, सेल मेम्ब्रेन इसमें कोशिका की जो वाल है, ठीक है, जो उसके अंदर पाई जाती है पतली सी झिल्ली, वो क्या है इसमें प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। अब cell वॉल की जब बात कर रहे हैं तो एक और चीज़ें जान लेते हैं कि cell वॉल यदि हम बात करते हैं फंजाई में, ठीक है, तो फंजाई में cell वॉल किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है, ठीक है। ऐसे फंजाई की बात हम करते हैं तो किसकी cell वॉल बनी होती है, cell वॉल बनी होती है काइटिन की, ठीक है। ये क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में, तो इसको आप थोड़ा सा नोट डाउन कर लेंगे। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। अब आते हैं दूसरी चीज़ हम जान लेते हैं। अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया था कि कोशिका भित्ति के बारे में जान लिया था। अब हम जानेंगे कि वैक्यूल, वैक्यूल, ठीक है, वैक्यूल मीन्स क्या होता है, रिक्तिका। रिक्तिका की जब हम बात कर रहे हैं, कैसे हो गया भाई, ठीक है, रिक्तिका। तो हम देखते हैं कि प्लांट cell में क्या हुआ है कि बड़ी बड़ी रिक्तिकाएं पाई जाती है। हमने डायग्राम में आपको बताया था, जो डायग्राम था इस प्रकार से, ठीक है, ये जो प्लांट cell के समथिंग इस टाइप से जो डायग्राम थे, यहाँ पे आपको कुछ ऐसी वाली आकृति दिखाई दी थी, ठीक है, जिसे हमने क्या बोला था, वैक्यूल का नाम दिया था। यहाँ बीच में क्या था, न्यूक्लियस प्रेजेंट था। तो आपको हमने बताया था ना कि ये क्या है, बहुत बड़ी बड़ी आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ना, इसी का नाम क्या था, वैक्यूल, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं रिक्तिका। तो हम जब बात कर रहे हैं रिक्तिका की, तो हमने बताया कि जो प्लांट cell है इसमें क्या है, बड़ी बड़ी रिक्तिकाएं पाई जाती है, ठीक है। इनमें क्या हुआ कि लार्जेस्ट लिख सकते हैं, लार्जेस्ट वैक्यूल क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट होते हैं ना।
क्या हुआ कि इनमें जो है वैक्यूल जो थी, रिक्तिका थी, वो क्या है, बड़ी बड़ी पाई गई। लेकिन जब animals cell की बात करते हैं हम, इनके animals cell में देखते हैं तो हमने कल ही बता दिया था कि animals cell में पाए तो जाते हैं लेकिन क्या है कि बहुत छोटे छोटे पाए जाते हैं, ठीक है। तो इनमें क्या हम बोलेंगे कि छोटे छोटे, ठीक है, smallest smallest vacuole are present, ठीक है, स्मॉलेस्ट वैक्यूल are present. हम कहेंगे कि इनमें जो रिक्तिका है, रिक्तिका क्या है, रिक्तिका छोटी छोटी पाई जाती है, ठीक है, ठीक। अब हम क्या करते हैं कि हम देखेंगे प्लास्टिड को। प्लास्टिड जो क्या था कि lavak ना, प्लास्टिड क्या होता है, प्लास्टिड मीन्स lavak. अब जल्दी से बताइए, बहुत अच्छे से हमने समझाया हुआ था, ठीक है। तो हमने जब lavak की बात की तो हमने आपको ये बताया था कि जो प्लास्टिड है वो केवल प्लांट cell में ही प्रेजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि प्लास्टिड जो है वो तीन प्रकार के हो रहे थे, हमने आपको बताया था, बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ था प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। तो हमने इसीलिए बोला कि आप वीडियो को कभी भी स्किप मत कीजिए, नहीं तो आगे की जो लेक्चर होंगे वो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएंगे कि हम किस चीज़ का बात कर रहे हैं। तो हम lavak के बारे में हमने बता दिया था आपको कि जो हरित lavak है, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट ना। तो ये प्लास्टिड जो है वो तीन प्रकार के थे, हमने प्रीवियस वीडियो में बता दिया है। तो प्लास्टिड क्या है, प्लांट cell की बात करते हैं तो इनमें ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, यानी कि उपस्थित होते हैं, प्रेजेंट होते हैं ना, ठीक। प्लास्टिड क्या है, प्रेजेंट है। लेकिन हम animals cell की बात करते हैं, ठीक, पहले अच्छा इसको समझ लीजिए कि प्लास्टिड की जब हम बात किए कि present cell sorry plant cell में क्या है, प्रेजेंट है, तो प्लांट cell में प्रेजेंट है प्लास्टिक। हमने बताया था प्लास्टिड आपको कि ये जो है एक क्लोरोप्लास्ट है, एक क्या है, क्रोमोप्लास्ट है। तो क्रोमोप्लास्ट क्या है, जो रंगीन वर्णक जिसमें प्रेजेंट होते थे, जिसमें रंगीन कलर के, नारंगी या फिर रेड कलर कह सकते हैं, जिनमें पिगमेंट प्रेजेंट होते थे, उसे हमने क्या नाम दिया था, क्रोमोप्लास्ट। तो जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट में ही क्या प्रेजेंट होते थे, एक पिगमेंट पाया जाता था, जिसे हमने क्या नाम दिया था, जल्दी से बताइए, ठीक है, हमने क्या नाम दिया था, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल, ठीक। हमने क्या बताया था कि क्लोरोफिल प्रेजेंट होते हैं, किसमें प्रेजेंट होते हैं, बताइए जल्दी से। ठीक है, तो हमने बताया था इसमें कि जो क्लोरोफिल है इसी की वजह से जो प्लांट है वो क्या है, हरे रंग के दिखाई देते हैं, ग्रीन कलर के दिखाई देते हैं। तो जब हम बात करते हैं कि animal cell, animal cell में क्या प्लास्टिड पाए जाते हैं, तो क्या है, प्लास्टिड, प्लास्टिड अब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते। ठीक है, क्या होते हैं, प्लास्टिड नहीं पाए जाते। लेकिन एक चीज़ और जान लीजिए आप कि क्या यदि प्लास्टिड नहीं पाए जाते हैं तो क्या animals cell में कोई कलर नहीं होता है क्या? ठीक है, तो इनमें भी एक पिगमेंट पाया जाता है। ठीक है, एक पिगमेंट एक पिगमेंट पाया जाता है जिसका नाम है क्या, मेलानिन। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, इस चीज़ को आप नोट डाउन करिए, क्योंकि देखिए हमने अभी जस्ट आपसे बात की कि इनमें भी एक पिगमेंट पाया जाता है जिनका नाम है मेलानिन। यदि जो लोग बहुत ज़्यादा गोरे होते हैं और काले होते हैं, ठीक है, तो डिफरेंस जान लीजिए कि जो मेलानिन पिगमेंट है जिनके बॉडी में, जिनके स्किन में मेलानिन पिगमेंट की मात्रा अधिक होगा वो क्या होंगे, अधिक काले रंग के दिखाई देंगे। लेकिन जिनके बॉडी में क्या होगा, मेलानिन पिगमेंट की मात्रा बहुत ही कम होगा, वो क्या करेंगे, बहुत ही ज़्यादा गोरे रंग के दिखाई देते हैं। ठीक है, तो आपको गोरे दिखने के लिए क्या करना है कि जो मेलानिन पिगमेंट होती है उनको क्या करना है, डिक्रीज करना है। और जिनको काले काले तो कोई दिखना ही नहीं चाहता है, ठीक है, वो क्या कहते हैं, सभी चाहते हैं कि हम बहुत ही गोरे हों। चलिए वो बात रही दूसरी, लेकिन हम मेलानिन पिगमेंट की बात कर रहे हैं तो हमने अभी जस्ट बताया कि मेलानिन पिगमेंट की मात्रा जिसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है, बहुत अधिक पाया जाता है, वो क्या है, काले रंग के दिखाई देंगे। लेकिन इनमें यदि हम बात करते हैं कि जो गोरे रंग के दिखाई देते हैं उनमें क्या होता है, मेलानिन पिगमेंट कम पाया जाता है। ठीक है, तो इनमें भी एक प्रकार का पिगमेंट पाया जाता है। ये जो क्लोरोफिल की हम बात कर रहे हैं तो ये क्या है, ये भी तो एक पिगमेंट है। ठीक, यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। अब हम बात करते हैं कि अभी हम वैक्यूल की बात किए, प्लास्टिड की बात कर लिए, अब हम जानेंगे सेंट्रोसोम। ठीक है, सेंट्रोसोम को हमने क्या बताया था, tarakkay ना, जान लो सेंट्रो सेंट्रोसोम ना, जिसे हम बोलते हैं क्या, तारक, tarakkay. तो जब हम सेंट्रोसोम की बात कर रहे हैं तो हमने बताया है आपको बहुत अच्छे से कि जो सेंट्रोसोम है वो प्लांट cell में अब्सेंट होता है। ठीक है, सेंट्रोसोम क्या है, प्लांट cell में अब्सेंट होता है, लेकिन ये फंजाई और एल्गी में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, यदि हम प्लांट cell की बात कर रहे हैं, प्लांट cell, ठीक है, तो इसमें क्या है, अब्सेंट है, लेकिन लेकिन बट क्या है, फंजाई, फंजाई जिसे क्या बोलते हैं, कवक, ठीक है, कवक एंड एल्गी, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं हम, शैवाल, एल्गी, ठीक है, इनमें क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इनमें क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक, यहां तक की चीजें क्लियर। तो अब हम बात करते हैं इन केस animals cell में। तो एनिमल से पहले तो ये क्या है, सेंट्रोसोम, इनका कार्य क्या होता है वो पहले जान लेंगे। तो हम बात कर रहे हैं कि इसमें animals cell में, जिसे हम बोलते हैं क्या कि जब हम सेंट्रोसोम सेंट्रोसोम, ठीक है, तो क्या होता है animals cell में ये प्रेजेंट होते हैं। animals cell में क्या होते हैं, ये पाए जाते हैं, उपस्थित होते हैं। तो इनका वर्क क्या होता है, तो ठीक है, हम इसके बारे में जान लेते हैं कि ये जो सेंट्रोसोम है वो क्या करते हैं, सेल डिवीजन का कार्य करते हैं, ठीक है, किसका कार्य करते हैं ये, सेल डिवीजन, ठीक है, कोशिका विभाजन, क्या बोलते हैं इसको, कोशिका विभाजन, ठीक है। सेल डिवीजन में क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। कौन करता है, सेंट्रोसोम करता है। तो ये क्वेश्चन बनता है कि क्या प्लांट cell में सेंट्रोसोम पाया जाता है, तो प्लांट cell में सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता, लेकिन फंजाई और एल्गी में पाया जाता है। अब हमने क्या किया, सेंट्रोसोम की बात की animals cell में, तो animals cell में क्या हुआ, सेंट्रोसोम पाया जाता है। क्या होता है इसका मेन वर्क, तो हमने अभी जस्ट आपको बताया कि इसका मेन वर्क क्या होता है, कोशिका का विभाजन करना, ठीक है, यहाँ तक की चीजें क्लियर। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगली पॉइंट हम जानते हैं प्लांट cell में कि प्लांट cell में जो भोज्य पदार्थ संचित रहते हैं, ठीक है, इनमें क्या होता है, इनमें जो रिजर्व फूड होते हैं, रिजर्व फूड, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, संचित भोज्य पदार्थ, ठीक है, संचित भोज्य पदार्थ किसके रूप में होते हैं, रिजर्व फूड किसके रूप में होते हैं, तो स्टार्च के रूप में होते हैं। किसके रूप में होते हैं, स्टार्च, जिसे हम बोलते हैं मंड। तो प्लांट cell की हम बात कर रहे हैं, तो प्लांट cell में हमने अभी आपको जस्ट बताया कि प्लांट cell में जो संचित भोज्य पदार्थ है वो किसके रूप में होते हैं, मंड के रूप में होते हैं। क्या बोलते हैं इसको, स्टार्च। लेकिन जब हम animals cell की बात करते हैं तो इनमें क्या होता है, इनमें रिजर्व फूड किसके रूप में होता है? संचित भोज्य पदार्थ किसके रूप में होता है? ठीक है, तो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। क्या होता है? ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन किसके रूप में होता है? ग्लाइकोजन के रूप में होता है। एक चीज और जान लेंगे कि जब हम सेल डिवीजन की बात कर रहे थे, ठीक है, तो जो प्लांट cell हैं इनमें इनमें सेल डिवीजन किसके द्वारा होता है? जो cell वॉल प्रेजेंट थी, cell वॉल, ठीक है, तो जो cell वॉल जब हमने आपको बताया था प्लांट cell का स्ट्रक्चर, तो हमने आपको कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर दिखाए थे, ठीक है, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये जो बीच में स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं जिसे हमने नाम दिया था मिडल लैमेला, ठीक है, वहीं से क्या होता है कि cell की प्लेटें बनती हैं, ठीक है। हमने क्या बताया कि कोशिका जो पट होती है, cell प्लेट, उसी के द्वारा प्लांट cell में डिवीजन होता है। तो cell वॉल में जो था वो किसके द्वारा होता है? cell प्लेट के द्वारा, cell प्लेट, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको हिंदी में? कोशिका पट, कोशिका पट। अब जान लीजिए डिटेल में कि हमने क्या अभी जस्ट बताया कि इनमें जो रिजर्व फूड होता है, जो संचित भोज्य पदार्थ है, वो किसके रूप में प्रेजेंट होता है? तो मंड और स्टार्च के रूप में प्रेजेंट होता है। यदि बात करते हैं इसमें कि सेल डिवीजन, हमने अभी जस्ट बताया था आपको कि सेंट्रोसोम तो इसमें प्रेजेंट ही नहीं होते, यानी tarakkay तो प्रेजेंट ही नहीं है, तो क्या इसमें सेल डिवीजन नहीं होगा? क्या क्या प्लांट में सेल डिवीजन नहीं होते हैं? होते हैं। किसके द्वारा होते हैं? cell प्लेट के द्वारा। cell प्लेट किसमें पाया जा रहा था? जब हमने आपको प्लांट cell के स्ट्रक्चर बताई थी तो हमने जब ये कोशिका की प्लेटें जो cell वॉल बनाई थी तो बीच में मैंने बताया था मिडिल लैमेला, तो वहीं से क्या होता है कि कोशिका की जो प्लेटें होती है बनना स्टार्ट हो जाता है। तो उसी में क्या होता है, cell की जो सेल डिवीजन है हमारा, वहीं से एक नए cell का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है। किसके द्वारा होता है? cell प्लेट के द्वारा होता है। यहाँ तक की चीजें क्लियर। तो जब हम बात करते हैं इसमें कि animals cell में, तो animals cell में जो सेल डिवीजन है, सेल डिवीजन किसके द्वारा होता है? तो जो हमारी सेल मेम्ब्रेन पाई गई थी, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, तो सेल मेम्ब्रेन के इमेजिनेशन से पाई गई, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इन्वेजिनेशन, ठीक है, इन्वेजिनेशन। इसका मतलब होता है, क्या होता है इन्वेजिनेशन का मतलब? धस जाना, ठीक है, यानी कि जो सेल मेम्ब्रेन पाई गई थी वो अंदर की तरफ धस जाती है। अंदर की तरफ धसने के बाद क्या होते हैं, दो cell का निर्माण हो जाता है, ठीक है, इसे हिंदी में अंतर्वलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
अंतर्वलन, ठीक है, अंदर की तरफ धंस जाना। जैसे क्या हुई कि यहाँ पे ऐसे cell दिखाई दे रही है, ठीक है, तो ये जो cell अंदर की तरफ ऐसे धंसी हुई है ना, ये जो cell आपको अंदर की तरफ धंसी हुई है, यहीं धंस करके क्या होती है, यहाँ से प्लेट, यहाँ पे क्या होगा, दो अलग अलग कोशिकाओं का निर्माण कर लेगा, दो अलग अलग कोशिकाएं बन गई ना। तो ये जो इस प्रकार से आपको मैं थोड़ा सा अच्छे से बना देती हूँ, ठीक है, आप थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं ना, ऐसे देखिए, इन्वेजिनेशन इसी को बोलते हैं। ये जो यहाँ पे आपकी cell की जो स्ट्रक्चर है, ये मान लेते हैं हमारी दो cell है, ठीक है, एक ही cell है लेकिन ये क्या हो रही है, धीरे धीरे फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये जो इन्वेजिनेशन करके ये नीचे की ओर धंस रही है, तो यही क्या करता है, दो अलग अलग cell का निर्माण कर लेता है। यहाँ पे एक cell बन जाएगी और एक cell क्या होगी, यहाँ पे बन जाएगी। तो ये जो अंदर की तरफ धंस रही है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इन्वेजिनेशन, अंतर्वलन। तो ये किससे धंसने से बनता है, cell मेम्ब्रेन के। जो हमारी cell मेम्ब्रेन होती है वो अंदर की तरफ क्या होती है, धंस जाती है, इन्वेजिनेशन कर जाती है, उसी से क्या होता है, दो कोशिकाओं का निर्माण हो जाता है। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर। चलिए आज के वीडियो में हमने क्या किया कि cell को अच्छी तरह से कवर कर लिया है, ठीक है। जो कोशिका है हमारी, कोशिका वाले चैप्टर को हमने अच्छी तरह से कवर कर लिया है। आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए, ठीक है। और जो भी आप क्वेरी है आप हमें कमेंट करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में केवल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।